दोस्तों इस वीडियो में आप सभी को व्हाट्सएप में आई एक बहुत ही कमाल की नई अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। जी हां दोस्तों, अब आप व्हाट्सएप में फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम की तरह व्हाट्सएप में भी आप एक चैनल create कर सकते हैं। आगे इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि whatsapp channel कैसे create करते हैं, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह की वीडियोस आगे भी देखते रहने के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों जिसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन के गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे और यहाँ पर आप व्हाट्सअप लिखकर सर्च करेंगे और अगर आपका व्हाट्सअप एप्लीकेशन अपडेट नहीं है तो इस तरीके से अपडेट का ऑप्शन आएगा। अपडेट पे क्लिक करके सबसे पहले आप अपने व्हाट्सअप एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिए। व्हाट्सअप एप्लीकेशन अपडेट हो जाने के बाद आप अपने व्हाट्सअप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेटस वाले सेक्शन की जगह में अब यहाँ पर आपको अपडेट लिखा हुआ देखने को मिल जाती है। तो आप अपडेट वाले फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ जो नॉर्मली हमारा स्टेटस वाला ऑप्शन होता है वो है, और नीचे आप देख सकते हो कुछ चैनल्स लिखे हुए आ रहे हैं, कुछ यहाँ पे ऑलरेडी पहले से बने हुए चैनल्स, पॉपुलर चैनल्स यहाँ हमें देखने को मिल जाते हैं जिन्हें हम यहाँ पर फॉलो भी कर सकते हैं। और यहाँ पर फाइंड चैनल पे क्लिक करके हम किसी को फाइंड भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पर अपना खुद का चैनल बनाना चाहते हैं तो यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। चैनल्स के राइट साइड में देख सकते हैं छोटा सा प्लस का आइकन, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन मिलता है, फाइंड चैनल, create चैनल। आप create चैनल पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे टर्म एंड कंडीशन आएगी तो यहाँ पे आपको इन्हें एक्सेप्ट करना होगा, तो एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप अपना चैनल नेम डालेंगे और अपने चैनल से रिलेटेड यहाँ कुछ कीवर्ड्स डालेंगे और यहाँ पे एक प्रोफाइल फोटो अपलोड कर देंगे। तो चलिए मैं फटाफट सभी चीज़ें को यहाँ फिल कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने प्रोफाइल फोटो अपलोड कर दिया है और अपने चैनल का नाम लिखा है डेमो चैनल, यानी कि और नीचे डिस्क्रिप्शन मैंने लिखा है नमस्ते, आप सभी को सिखाने के लिए मैंने एक डेमो चैनल बनाया है। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से जो भी लिखना चाहते हैं, जो भी चैनल का नाम रखना चाहते हैं और चैनल से रिलेटेड जो भी लिखना चाहते हैं आप लिख लीजिए। उसके बाद नीचे आएंगे तो नीचे में यहाँ पर आपको क्रिएट चैनल का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अब आपका व्हाट्सएप पे क्रिएट चैनल जो है वो क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं हमारे जीरो फॉलोवर्स है। अब इंस्टाग्राम की तरह कोई भी हमें यहाँ पे फॉलो कर सकता है, हमारे चैनल को व्हाट्सएप में सर्च भी कर सकता है। जैसे हमारे चैनल का नाम है डेमो चैनल, तो यहाँ पर कोई भी फाइंड चैनल पे क्लिक करके यहाँ पे मुझे कोई भी यहाँ पे सर्च बार में सर्च करेगा अगर demo C H A double N demo channel लिखकर सर्च करेगा तो यहाँ पर मेरा चैनल आ जाएगा। मैं ऑलरेडी अपने व्हाट्सअप से ही सर्च कर रहा हूँ इसलिए यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से सर्च बार में मेरे चैनल का नाम लिखकर यहाँ पर कोई भी सर्च करके मुझे फॉलो कर सकता है। या आप किसी अदर चैनल को फॉलो करना चाहते हो तो सिंपली आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे पॉपुलर चैनल्स आ रहे हैं, न्यूज़ चैनल आ रहे हैं जिन्हें भी फॉलो करना चाहते हैं, किसी सेलिब्रिटी के चैनल को फॉलो करना चाहते हैं जैसे अक्षय कुमार, कैटरीना कैफ, देख सकते हैं ये सब ऑलरेडी अपने व्हाट्सअप अकाउंट पे अपना चैनल बना चुके हैं, आप उन्हें फॉलो कर सकते हैं। सिंपली फॉलो पे क्लिक करेंगे और आप उनके चैनल को यहाँ पे फॉलो कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं हमने अक्षय कुमार के चैनल को फॉलो कर लिया, कैटरीना कैफ के चैनल को फॉलो करना चाहते हैं तो कैटरीना कैफ के भी चैनल को हमने फॉलो कर लिया, दो चैनल हमने फॉलो किया। और उनके चैनल पर जाएंगे तो आप देख सकते हो वे लोग अपने चैनल में इस तरह के कुछ कुछ पोस्ट, यहाँ पे शेयर करते रहते हैं। तो इसी तरीके से आप भी अब अपने whatsapp channel में अपने फॉलोअर्स के लिए यहाँ पे कुछ कुछ फोटोज़, वीडियोस, पोस्ट वगैरह आप यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस में मैं आप सभी को और भी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूँ कि अगर आप व्हाट्सएप पर जब एक चैनल create कर लेते हैं तो इस चैनल के अंदर में क्या क्या जरूरी सेटिंग आपको करनी चाहिए, कुछ भी पोस्ट आप यहाँ पर कैसे शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा इन फ्यूचर अगर आप कभी अपने चैनल को डिलीट करना चाहें तो आप अपने चैनल को कैसे डिलीट कर सकते हैं। इसमें सबसे अच्छी बात यह है, जब आप चैनल create कर लेते हैं तो कोई भी आपको फॉलो करता है तो आपका व्हाट्सअप नंबर उनके पास नहीं जाता, किसी को भी आपका व्हाट्सअप नंबर शो नहीं करेगा, ना ही आपके पास किसी का व्हाट्सअप नंबर आएगा। तो इस तरीके से मैं और भी बहुत सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को साथ आगे शेयर करने वाला हूं।
तो कुछ इस तरीके से आप इन स्टेप को फॉलो करके आप भी अपने व्हाट्सएप अकाउंट के अंदर अपना एक चैनल create कर सकते हैं और इन फ्यूचर आगे जाकर उसमें कुछ नए नए अपडेट भी आने वाले हैं। तो बहुत ही कमाल की फीचर्स है दोस्तों। I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। फिर भी अगर आपके मन में किसी तरह का कोई भी सवाल हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप हमसे पूछ भी सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे आने वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।